ध्यान से सुनिएगा तो हुआ कुछ ही हो कि एक लड़का काम की तलाश में गाव से बड़े से शहर में पहुंच जाता है अब उसके पास पैसों की कमी होती है इसके लिए उसे जल से जल नोकरी ढूणनी थी अब वो आसपास पता करता है तो उसे मालूम पड़ता है कि एक बड़ी सी कंपनी है वहाँ पे ओफिस बोई की जरूरत है अब जैसी वो वहाँ पर पहुंचता है वहाँ का HR उसका टेस्स लेने के लिए थोड़ी बहुत ओफिस की क्लीनिंग करवा के देखता है अब उसमें वो परफेक्ट होता है तो वो HR उसे कहता है कि नोकरी तो तुम्हें मिल जाएगी तुम्हें काम करो तुम अपना मेल आइडी दो मैं तुम्हें जोब लेटर भेजता हूं मेल पे यह 100 रुपे में टमाटर खरीता है और घर-गर जाकर उन टमाटरों को बेजता है और 100 रुपे से उसके पास 200 रुपे कठ्टे हो जाता है अब वो बैठके सोचता है कि यहाँ पर शेहर में जो लोग है न वो इतने व्यस्त है कि वो सूपर मार्केट जाके शायर टमाटर भी नहीं खरीद सकते या रोज मरना की चीज़ें नहीं खरीद सकते अब उसने यह सोच लिया और यह समझ लिया कि यहाँ पर पैसा कमाना आसान है तो वो डेली एक काम करता जाता सूपर मार्केट, समान खरीदता, घरगर जाके बेजता धीरे-धीरे करके उसने एक-दो लड़के भी रख लिया ऐसे करके बिजनस बढ़ते चले गया और फिर उसने अपने एक ट्रक भी खरीद लिया फिर वो आस-पास की गाम से सब्जियन लेके आता और वहाँ पर बेचता ऐसे करके वो बंदा एक-दो साल के अंदर ही मिलिनेर बन गया अब एक बार क्या हुआ कि कोई पोलिसी बेचने वाला, जो फैमिली पोलिसी बेचता था, वो उसके घर आया अगर आपके पास मेल आडी होता, तो आप कहां के कहां होते हैं आपका विजनेस कहां का कहां पहुझ जाएगा सर मेल आडी तो रखिये, तो फिर वो प्यार से जवाब देता है कि अगर मेरे पास मेल आडी होता न, तो आज मैं किसी बड़ी सी कमपनी में ओफिस बोई की नोकरी कर रहा होता है इसलिए आपके पास अगर रिसोर्सिस नहीं है तो उसका रोना रोना बंद करिए और आपके पास जो है उसकी किमत को समझिए और वहीं से ही पैसे कमाने की और आगे बढ़ने की कोशिश करिए रस्ता अपने आप मिलेगा